दिल्ली भाजपा अध्यक्ष विरेंद्र सच्छदेवा ने कहा कि दिल्ली में पूरी स्वास्त सेवा चर्मरा चुकी है LNGP अस्पताल में 670 करोड का जो नया ब्लॉक बना है वो अपने आप में विरस्टाचार का केंद्र है हर बार नया घुटाला सामने आने पर दिल्ली सरकार में मंत्री अपना पला जोड़कर सरकारे विभाग के अधिकारियों की तब कुबली उठाते है हम बार बार इस बात को दोहरा रहे हैं कि अगर सरकार विभाग के अधिकारी दोशी हैं तो आप मंत्री के दोई पर क्या कर रहे हैं क्या कावर्ण है कि अस्पतालों में नकली दवाईयां दी जावे हैं जितने भी दिली सरकार की स्वास्त योजना हैं उसमें देवी का कावर्ण केवल दस्टाचाथ अब दीज ओल डिपार्टमेंट्स अदस सेंटर ऑफ करप्शन पूरी सास सेवाद चर्मना चुकी हैं इसा हम कई बार दिखाज चुके हैं बता चुके हैं हैं अस्पतालों में नकली दवाईयों का मामला हो मोला क्लिनिक में जो नकली टेस्ट हुए उसका विशे हो और एलन ब्लोग बनना है उसका जो एसकेलेशन हुए छेस्टो सब्सक्रोड करोड का वो अपने आपने बड़ा बस्टा चाल का केंदर हैं लेकिन उनके मंतरी जिम्मेदारी से भागते हैं और सिर्फ प्रेस कॉंफरंस करके अपने काम की इतिश्री कर लेते हैं हर बार नय घुटा फ़िला आने पर अपना प्ला जारते हुए वो सरकार्य विभात की अदिकारियों कि तरफ उंगली उठा देते हैं हुए चुट क्यों अगर सरकारी विभात की अजिकारी दोशी है तो आप मंतरी के नातिया कर क्या रहें है है आपका काम स्रीशी सुधाइं लेना है भठ्त दी जाते हैं कि महला प्लेनिक जिसे आप अपना सब्सक्राइब बताते हैं एक यह नंबर पर हजारों टेस्ट हो जाते हैं और वह नंबर एक्जिस्ट नहीं करता है और उन टेस्ट रिपोर्ट्स के बदले में किक बैड लिया जाता है जितने भी इनके हेल्थ के परजेक्ट्स हैं उसमें देरी का कारन सिर्फ भष्टा चारा है समय अब्धी के अंदर काम पूरा नहीं करते हैं जानविच के चीज़ों को डिले करते हैं और उसके बाद उसकी चार्जिस बढ़ाई जाते हैं और उसमें किक बैट लिया जाता है जिसको लेकर विजयंदर जी ने बड़ी विस्तृत शिकायक एसीपी में की दिया और मुझे खुशी है बात की कि जाच एजंसी ने उसके कोगलीनस लिया है और निसंदे जैसे जैसे जहां चागे बढ़ेगी सोरा भारदौाज हों या बाकी जो भी इसमें सनलित अधिकारी ह उन्हों सब पर शिकंजा कसा जाएगा क्यों कि आम आदमी पार्टी की दिल्ली की सरकार सिर्फ ब्रस्टरचार लूटना और दिल्ली की जन्त